Student of the Year Part 2 देखी दोस्तों और Part 2 को देखने के बाद मेरा जो reaction था ये था गौर से फर्माइएगा और आगे का review मेरा जरूर देखिएगा नमस्कार मैं हूँ राहु भोच स्वागदे आपका आपके फेवरिट चैनल में और मैं ये question करन सहाब से पूछना चाता हूँ करन जोहर जी से पूछना चाता हूँ कि करन सर मुझे बताईए कि आपके production तले इतनी अच्छ अच्छी फिल्में बनी हैं आपके production तले केसरी आत इतना साइधा पैसा कैसे हो सकता है सर मैं बस ये जानना चाहता हूँ और प्लेस मेरा पता नहीं क्यों फिल्म देखकर एक जो विजन था वो है ना क्प्लेटली धर्मा प्रोडेक्शन की फिल्मों से थोड़ा सा उठने लग गया है क्योंकि फिल्म की अंदर कुछ ऐसा था ही नहीं कि मैं उसको देखू लिटरिली गाइस आपको मैं बता दू कि फिल्म अगर मैं बात करूं स्टूडेंट ओफ दी येर पार्ट टू को ले जाने की करन सर अकेले ही बैठके सिनेमा को दसल पीछे खीच रहे हमें वहीं चीज़े दिखा रहे हैं जो कि उन्हों हमें कुछ कुछ होता है में दिखाई है या फिर उनकी सब्सेक्वेंटली और फिल्में ले लीजिए स्टूडेंट ओफ दी येर वन की अगर मैं बात कर है मुझे कमेंट सेक्शन में लोग बोलते हैं कि तुम्हें तो टाइगर श्रॉफ की फिल्मों से जलन है ये है वो है अरे बही टाइगर बिचारे उनकी इमेज को बार बार हर कोई फिल्मेकर उसी को ही भुनाने की कोशिश कर रहा है टाइगर श्रॉफ के पास टैलेंट है टाइगर श्रॉफ अच्छा कर सकते हैं टाइगर श्रॉफ में पोटेंशल है बट हर कोई क्यों टाइगर श्रॉफ के कूदने फादने उनके डांसिंग मूव उनकी बेर चेस बॉड़ी इसी पर ही फोकस कर रहे है क्यों टाइगर श्रॉफ के फेशिल एक्सपेशन पर काम किया जा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा and this film is all about Tiger Shroff और उनके तीन जो facial expression है वो बात करो अगर दोस्तों, तो पुनीत मलोतरा ने जिस तरीके से गोरी तेरे प्यार में disaster film बनाई थी उसी की responsibility यहाँ पर उनको दी गई क्यों दी गई? आपने story को पढ़ा नहीं क्या या फिर आपने सोचा कि चलो धर्मा प्रडेक्शन के पैसे है तो हम क्यों ना इस पैसे को invest कर कर आए क्यों ना उत्राखंड की सुंदर लोकेशन दिखा कर आए, गंगा नदी का किनारा दिखा कर आए, जो की खुबसूरत है या फिर उत्राखंड की सुंदर नर्गिस सुंदरता को दिखाया जाए मतलब क्यों, क्यों ये फिल्म बनाए गए मुझे ये बात बताना है मुझे बस ये बात समझा दीजे आप मैं बस ये जानना चाहता हूँ दोस्तों अगर बात करें, फिल्म के अंदर मतलब लगा था कि कुछ फ्रेशनेस हो सकती है सें थेरेसा को नए तरीके से दिखाया जा सकता है लेकिन ये सें थेरेसा बहुत जादा मॉडल हो चुका है और इस सें थेरेसा में सारे फैशन टीवी के जो मॉडल्स है वो रैंप वॉक करते हुए नजर आ रहे है मतलब विशाल शेखर जिननने अमेजिंग सॉंग दिये है वो इस तरीके का म्यूसिक ला रहे है कौन सा सॉंग कोई कोई याद है बस हाँ एक हुक अप सॉंग याद है क्यों क्यों कि उसमें हुक आप है जो कि कैच अच फ्रेम बनाने की कोशिश की गई है टाइगर भहिया इतना अच्छा कर सकते थे लेकिन उनको कुछ दिया नहीं गया है वह उल्टा इधर कूद रहें, उधर कूद रहें, एब्स दिखा रहें, बॉड़ी दिखा रहें, डांस कर रहें, तैस इट, हाँ, फिल्म के अंदर एक अच्छी चीज है, फिल्म की सिनेमे इंस्टिटूट है, उनके लिए रिसर्च का ये मैटर हो सकता है, बहीं अगर मैं बात करो दोस्तो, फिल्म की एक और अच्छी चीज है, वो है हर्ष बेनिवाल का तड़का, हर्ष बेनिवाल जब-जब स्क्रीन पे आया है, आपको हसी आती है, हर्ष बेनिवाल को अच्छ तक आते हैं, तो हर्ष बहुत जादा बोरिंग भी करने लग जाते हैं, क्यूंकि I'm sure यहां पर उनको creative freedom दी नहीं गई होगी, या फिर उनके scenes को chopped out कर दिया होगा, क्यूंकि उनको ये साड़ा सा triangle love story दिखानी है, कि tiger तारा के पिछे, तारा किसी और किसी और किछे, वो लड new faces है, हम सब जानते हैं, तारा सुतारिया को इससे पहले हमने acting करते हुए देखा है, इस फिल्म के अंदर तारा सुतारिया के लिए एक छोटी skirt पहनना, cheerleading करना, थोड़ी से dance move करने के लावा और कुछ भी नहीं है, एक दो emotional scene देने के लावा कुछ नहीं है, भही यहां पर अनन्या पांडे को ज्यादा screen space दिया गया है, अनन्या पांडे को ज्यादा तवजव दी गई है, second half तो पूरा अनन्या पांडे के उपर ही खेला गया है, वहीं बात करो दोस्तों, अधित्या सी, है बिचार कितने मतलब उमीदों से आये थे, हम जब बात कर रहे थे, मुझ यहां पर अधित्या सील का मैं कहना चाहूंगा दोस्तों कि अधित्या सील, मेरे भाई, आपको यह फिल्म ठीक है, आपको करेक्टर मिलता है, धर्मा प्रोडक्शन की फिल्म है, नाव आएगा, पैसा भी आएगा अच्छा गासा, बट आप इस तरीके के अक्टर नहीं है, क्योंकि हमने आपको एक छोटी सी लव स्टोरी में देखा है, अपको पुरानी जीन्स में आपको देखा है, आपका पोटेंशल केलेबर इस फिल्म से कहीं ज्यादा है, वेल, मुविंग ओन, फिल्म में गाने नहीं है, स्टोरी नहीं है, डिरिक्शन नहीं है, और जाएं तो क्यों जाएं, टाइगर की होट बॉड़ी देखने के ले जा सकते हैं, अनन्या और तारा को छोटे-छोटे कपडों में आप देखने जा सकते हैं, हर्ष बिरिवाल की कॉमेडी आप देखने जा सकते हैं, और विचार अदित्यसील ने जो थोड़ी बहुत महनत करी है, आप सर पकड़के वापस आएंगे, मुझे लग रहा है कि ये क्या देख लिया आपने, क्यू इस तरीके से ट्रीट्मेंट कर रहे हैं, क्यूं सिनेमा को और वो और दस साल पीछे खीच रहे हैं, जो कि सिनेमा आज से दस साल पहले हुआ करता था, क्यूं प्रोग्रेसिव सोच नहीं है करन जोहर सर के पास क्यों वो इस तरीके की फिल्मों में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं बहुत सारी कुशन आएंगे दोस्तों दिमाग में और हाँ आपको यह लगेगा कि राहूल कुछ जादे ही बोल रहा है नेगेटिव लेकिन दोस्तों आप जाएंग के सामने उसको चैलेंज करो ओ ऐसी दादागीरी कहां चलती होगी और प्लस यह स्टूडेंट नहीं लग रहे हैं यार कम ओन यह स्टूडेंट बिल्कुल भी नगले मुश्टंडे इतने हट्टे-कट्टे मुश्टंडे और यह कबड़ी खेलते हुए नजर आ रहे हैं तो कोई लड़की क्यों नहीं हो सकती मुझे यह बता तो बस लड़कियों का काम फिल्म के अंदर सिर्फ छोटे कपड़े पहनना हीरो को रोमैंस करना और एक वजह बनना हीरो की स्टोरी आगे जाए कैसि यहीं है मुझे बस यह जानना है क्या लड़किया स्टूडेंट आफ कोई यह नहीं बन सकती। करण जोषाब क्या सोच रह हो, क्या कर क्या हो मुझे तो समझ में नहीं आरा। फर्स्ट फिल्म में भी आपने दो लड़कों के बीच में competition कराया था, सेकेंड फिल्म में भी आपने दो लड़कों के बीच में competition कराया, भै कियों, किसलिए, क्या वजा है और लड़कीों को सिर्फिक छोटे कपड़े, या फिर गाना या cheerleading, बस that's it करना, या पिर आपको क्या है कहना comment section में please just be honest and stardom के पिछे मत भागिया यार cinema aggressively आगे जा रहा है cinema आगे बढ़ रहा है तो एक तरफ जिस तरफ endgame जैसी film में आ रही है या फिर एक तरफ दोस्तों बदाई हो स्त्री जैसी film में बन रही है या फिर जिस तरफ उरी जैसी film बन रही है गली बॉय जैसी film बन रही है या ताशकन फाइल ले लिजा वो फिल्में बन रही है उस तरफ ये फिल्में आना और इस फिल्म को भी ज्यादा support मिलना तो ये question मार के हम society के ओपर कि society कि धर जारी और वो क्या देखना चाहती है चलिए इजाज़त देता हूँ नमस्कार कुछ बुरा शुरा के दिया होगा तो माफ कर देना बट आप I'll speak my voice या ओ येस बाइज बाइज अगर आप मेरे से स्टार्स की बात करेंगे इस फिल्म को जो कि एक हमारी प्रथा रही है देने की तो मैं पांच में से इस फिल्म को देड स्टार देना चाहूँगा एक स्टार फिल्म को और पॉइंट फाइज स्टार जो है हर्ष बिनिवाल को कॉज ही इस ओसम इन बाट